नमस्कार दोस्तों, आप सभी का वेलकम है हमारे चैनल के ऊपर। दोस्तों, हमारी series chart of the week के लिए आज हम फिर से आपके लिए एक शानदार वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर जिस स्टॉक के बारे में हम बात करेंगे उस स्टॉक को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो जो आपकी समय अवधि है वो थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि सीमेंट सेक्टर जो है, सीमेंट सेक्टर बहुत साल से चल नहीं पा रहा, रिटर्न बना के नहीं दिया, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि सीमेंट सेक्टर का समय आ गया है और अब सीमेंट सेक्टर के अंदर निवेश करना चाहिए। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम एक सीमेंट सेक्टर की कंपनी है उसके बारे में बात करेंगे और अगर पिछले पाँच छह साल में देखें तो उसने बहुत अच्छे पैसे बना के दिए हैं। जिस तरह से उसके चार्ट पैटर्न लग रहे हैं, उसकी फंडामेंटल के हिसाब से भी ये आपको भविष्य के अंदर भी अच्छे खासे पैसे बना के देगी और एक मल्टीबैगर शेयर साबित हो सकता है। इसलिए आज का जो हमारा वीडियो है Chart of the week, इसके अंदर जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसके अंदर आपकी समय अवधि थोड़ी ज्यादा होनी चाहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। अगर नए हैं चैनल के जुड़ना, चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ भी ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां जाके आप हमारे TELEGRAM CHANNEL के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जिस सीमेंट सेक्टर के स्टॉक की हम इस वीडियो के अंदर बात कर रहे हैं उसका नाम है हाइडलबर्ग सीमेंट। दोस्तों, बहुत सीमेंट स्टॉक थे सभी के देखे, लेकिन मुझे हाइडलबर्ग सीमेंट थोड़ा ठीक लगा चार्ट पैटर्न के हिसाब से भी और इसके कुछ जो फंडामेंटल है उसको देख के भी। हाइडलबर्ग सीमेंट एक छोटी कंपनी है, इसके हिसाब से ये एक अच्छी ग्रोथ दिखा सकती है। और अगर हम इसके मार्केट कैप की बात करें तो 5200 करोड़ रुपए का इसका मार्केट कैप है और जिस दिन हम ये वीडियो बना रहे हैं उस दिन इसके स्टॉक का भाव है वो 230 रुपए का है। और जो स्टॉक का पी है इसका वो 21.6 का है और जो इंडस्ट्रीज पी है सीमेंट सेक्टर की वो 37 की है। तो इसके हिसाब से हम देखें हाइडलबर्ग सीमेंट इंडस्ट्री पी के हिसाब से सस्ता है, क्योंकि 37 की इंडस्ट्री पी है और हाइडलबर्ग सीमेंट की 21 की है। और साथ में अगर हम इसकी आर ओ सी ई को देखें तो ये 27.6% का है और आर ओ ई है वो 21% का है। और फेस वैल्यू है इस स्टॉक की वो दस रुपए प्रति शेयर की फेस वैल्यू है। अगर दोस्तों हम दिसंबर के क्वार्टर के रिजल्ट की बात करें तो दिसंबर के क्वार्टर के अंदर जो नेट सेल्स थी वो पाँच सौ पचानवे करोड़ रुपए की थी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट था इसका वो 120 करोड़ रुपए का था। और अगर हम प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो वो 92 करोड़ रुपए का था। और नेट प्रॉफिट जो निकल के आ रहा है इसका वो 64 करोड़ रुपए का था। जबकि इससे पहला वाला जो क्वार्टर था सितंबर वाला, उसके अंदर जो नेट प्रॉफिट था वो 62 करोड़ रुपए का था और जो नेट सेल्स थी वो हमारी 514 करोड़ रुपए की थी।
दोस्तों अगर हम सालाना आधार पे देखें तो एफ आई जो ट्वेंटी था, एफ आई ट्वेंटी के अंदर जो नेट सेल्स थी हाइडलबर्ग सीमेंट की वो 2170 करोड़ रुपए की थी और जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो 528 करोड़ रुपए का था और जो हमारा नेट प्रॉफिट है वो दो सौ अड़सठ करोड़ रुपए का था। साथ में जो मेन चीज जो देखने लायक है दोस्तों वो था इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, वो 24% का था, जो इससे पहले किसी भी एफ आई के अंदर नहीं आया था। और अगर हम टी टी एम की बात करें तो इस क्वार्टर में अभी तक 241 करोड़ रुपए का इसका प्रॉफिट हो चुका है और एक क्वार्टर आना बाकी है। और साथ में ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो ये भी 24% पे इसने बरकरार रखा है। दोस्तों अगर हम इसके सेल्स की बात करें तो पिछले 5-6 साल के अंदर इसकी जो नेट सेल्स थी वो लगभग दुगनी हो चुकी है, लेकिन जो प्रॉफिट था वो 4 गुना हो चुका है। अगर हम देखें 2013 के अंदर, 2013 एफ आई तेरह के अंदर सिर्फ 1200 करोड़ रुपए की नेट सेल्स थी और जो कंपनी का था वो 41 करोड़ रुपए का लॉस था। लेकिन हाँ देखें अगले ही साल एफ आई फिफ्टीन के अंदर हमारा इसने 60 करोड़ रुपए का प्रॉफिट किया, ठीक है। और देखें पिछले 5 साल के अंदर सेल्स दुगनी हुई है, लेकिन प्रॉफिट इसने अपना 4 गुना से भी ज्यादा कर लिया है। ये बहुत अच्छी बात है हाइडलबर्ग सीमेंट के लिए। इसलिए दोस्तों मुझे हाइडलबर्ग ज्यादा पसंद आया है और अदर सीमेंट स्टॉक की बजाय, तो आपको इस स्टॉक के ऊपर जरूर नजर रखनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों अब चार्ट के ऊपर चलते हैं कि चार्ट के हिसाब से हमें हाइडलबर्ग सीमेंट का शेयर कैसा लग रहा है और क्या पैटर्न इसके अंदर बन रहे हैं। तो देखिए दोस्तों हम अब आ चुके हैं हाइडलबर्ग सीमेंट के चार्ट पे और ये जो चार्ट हम देख रहे हैं ये हम देख रहे हैं एक वीकली चार्ट। वीकली चार्ट के अंदर आपको देखिए स्पष्ट तौर पे नजर आ रहा है, यहाँ से मैं एक लाइन ड्रॉ करूं तो हमारी जो लाइन है ये ऊपर की तरफ जा रही है। तो इससे आपको ये मालूम चलता है कि हमारा हाइडलबर्ग सीमेंट का स्टॉक एक शानदार अप ट्रेंड के अंदर चल रहा है। और साथ में देखिए अगर हम प्राइस एक्शन की बात करें तो लगातार हमारा Heidelberg cement higher high व हायर लो बनाते हुए चल रहा है। यहाँ पे दिखाएं आपको हाई लो, इसके बाद हायर हाई हो गया, लो, फिर हायर हाई, ये हमारा हायर लो, फिर हायर हाई। इसके बाद ये कोविड के दौरान यहाँ पे इसके अंदर गिरावट आई थी, ये बहुत जल्द रिकवर होके दोबारा इसने फिर से एक नया हाई बना लिया है। तो प्राइस एक्शन के हिसाब से हमारा हाइडलबर्ग सीमेंट का स्टॉक हायर हाई व हायर लो बनाते हुए चल रहा है। साथ में अगर हम पैटर्न पे नजर डालें तो आपको यहाँ पे देखिए एक रेक्टेंगल पैटर्न बनता हुआ जरूर नजर आएगा। 2014 की बात करें हम, जहां से कंपनी टर्नओवर हुई, हुई थी, उस समय हमारा हाइडलबर्ग सीमेंट का स्टॉक आप देख सकते हैं 25 से 30 रुपए पे काम करता था। तो वहां से हमारा लगभग स्टॉक 25 रुपए के हिसाब से देखें तो 10 गुना हो चुका है पिछले 5 से 6 साल के अंदर। और ये हमें प्रॉफिट के अंदर भी नजर आ रहा है कि पिछले 5 साल के अंदर या 6 साल के अंदर जो कंपनी का प्रॉफिट था वो 4 गुना से भी ज्यादा बढ़ा था। तो चार्ट के ऊपर भी नजर आ रहा है हमें यही बात कि कंपनी का जैसे प्रॉफिट बढ़ रहा था उसी तरह से हमारा हाइडलबर्ग सीमेंट ने हमें पैसे बना के भी दिए लगभग 10 गुना। अब बात करें दोस्तों पैटर्न की, तो देखिए हमारा हिडल एक अप ट्रेंड के बाद में यहाँ पे एक बॉक्स बनाया, ये आपके सामने बॉक्स रहा। जैसे ही बॉक्स का ब्रेकआउट हुआ फिर से हमारा स्टॉक एक बहुत तेजी की चलाई। देखिए फिर से हमारे हाइडलबर्ग सीमेंट ने एक ये बॉक्स बना दिया। जैसे ब्रेकआउट हुआ फिर निकला, उसके बाद हमारा फिर से एक बॉक्स ये रहा और इसके बाद अगला देखिए एक बॉक्स हमारा ये बनाया हाइडलबर्ग ने। और अगर हम अब देखें तो अब भी कुछ हमारा ये हमारे पास चार्ट है, ये वीकली चार्ट है। अगर आप इसको डेली पे चार्ट पे देखेंगे ना तो यहाँ पे भी आपको एक बॉक्स बनता हुआ नजर आएगा और ये जो बॉक्स निकल के आ रहा है वो हमारा ये रहा, ठीक है। और इसका अगर हम नज़दीकी रेजिस्टेंस की बात करें तो जो महत्वपूर्ण लेवल था लगभग दो सौ दस रुपये का ये वाला लेवल हाइडलबर्ग सीमेंट के लिए एक रेजिस्टेंस का काम करता था, जहां पे इसने ब्रेकआउट दे दिया है। और अगर हम इस पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे जो पैटर्न बना है ये भी एक inverted head and shoulder pattern बना है। यह हमारा inverted head and shoulder pattern हो गया जिसका ब्रेकआउट हो चुका है। अब देखिए दोस्तों हमें इसके अंदर खरीदारी कब करनी है। आप खरीदारी कर सकते हैं अगर आप थोड़ा इंतजार कर लें और किसी भी लेवल पे अगर हमें हाइडलबर्ग दो सौ दस रुपए के आसपास मिलता है ना, तो हमें इस शेयर के अंदर जरूर एंट्री करनी चाहिए। दो सौ दस रुपए के पास अगर हाइडलबर्ग सीमेंट का स्टॉक आता है तो हमें इस शेयर के अंदर अवश्य खरीदारी करनी चाहिए। और समय अवधि आप इस शेयर के अंदर थोड़ी बड़े रखिए, ज्यादा समय अवधि रखिए। मैं निश्चित तौर पे कह सकता हूं कि आपको हाइडलबर्ग सीमेंट अच्छे खासे पैसे बना के दे सकता है। अब दोस्तों मैं एक वीकली चार्ट दिखाता हूं, तो हमें देखे ये एक चैनल में काम करता हुआ नजर आ रहा है, तो वो चैनल भी मैं आपको दिखाता हूं। तो देखिए दोस्तों हाइडलबर्ग का ये एक चैनल है, इस चैनल के अंदर हमारा दो हज़ार तेरह से हाइडलबर्ग सीमेंट का स्टॉक काम कर रहा है और जहां तक मुझे लग रहा है कि हमारा दो सौ दस रुपए तक हाइडलबर्ग सीमेंट का स्टॉक आ सकता है। देखिए यहाँ पे लगातार ये रेजिस्टेंस लिया, ये रेजिस्टेंस इसी ट्रेंड लाइन का, इसके बाद ये रहा रेजिस्टेंस, यहाँ पे देखो इसकी विक इसी को छू के वापस हमारा नीचे आया, इसके बाद दो बार लगातार यहाँ पे डबल टॉप बना तो इसी का रेजिस्टेंस लिया, देखिए फिर से डबल टॉप बना, ये रेजिस्टेंस लिया और इसके बाद देखिए यहाँ पे लगातार रेजिस्टेंस लिया और अब जाके दो सौ चालीस रुपए से हमारा स्टॉक वापस नीचे गिर रहा है तो इसी का हमारा रेजिस्टेंस ले रहा है। सपोर्ट की बात करें दोस्तों तो इस चैनल के अंदर देखिए ये सपोर्ट रहा, इसके बाद लगातार यहाँ पे इतना सपोर्ट लिया, एक बार स्टॉक हमारा इसके नीचे गया लेकिन तुरंत वापस हमारा इसी चैनल के अंदर काम करने लग गया है। इसके बाद हमारा ये सपोर्ट रहा, तीन से चार बार ये सपोर्ट रहा। देखिए यहाँ कोविड के दौरान स्टॉक इस चैनल से बाहर जरूर गया है, लेकिन बहुत जल्द रिकवर करके इसी चैनल के अंदर आ गया है। और इस चैनल के अंदर आके आप देखें, यहाँ पे देखिए लगातार इसी चैनल का, इसी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ गया है। तो दोस्तों अब क्या हो सकता है, जहां तक मुझे लग रहा है कि हमारा स्टॉक अगर किसी भी गिरावट में अगर आता है तो यहाँ पे ये दो सौ दस रुपये तक आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे ये हमारा इस सपोर्ट का लेवल है, साथ में ये हमारी जो एक अप चैनल चल रहा है इसकी ट्रेंड लाइन भी हमारी यहीं पे आ रही है। तो किसी भी कंडीशन में अगर दो सौ दस रुपए के आसपास हिंडनबर्ग का स्टॉक आता है तो बेस्ट लेवल होगा बाइंग करने का। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपको पसंद जरूर आया है। पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स कर सकते हैं। बाकी आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।